सारे ही विद्ध्यार्थियां दा यूट्यूब चैनल सपोर्ट पोर एजुकेशन वेच बोध-बोध स्वाग आता है अते इस वीडियो वेच असी करांगे P.S.E.B. क्लास एट इंग्लिश दा लेसर नंबर 7 दा पंजाब अग्लिम्स इसदी चैप्टर रेडिंग एन एक्स्लानेशन प्यारे विद्ध्यार्थियो सब तो पहला सानन्नू ग्लिम्स दा अर्थ पता होना चाहिदा ग्लिम्स दा अर्थ होंदा चलाकियां चाक्की ते इस पार्ट वेच इस शेप्टर वेच असी पंजाब दे बारे पढ़ांगे पर पार्ट शुरू करन तो पहला असी करांगे टिफिकल्ट वर्ट्स रिकोगनाईस रिकोगनाईस दार्थ हुँँद है पहचानना Pavilion, जिस दार्त जंद है, मंडपया, पंडाल Jest, जस्ट दार्त जोश Invasion, इंवेजन दार्त है, हमला Brutal, कछोवर Procession, जिस दार्त है, शोबा, यात्राया, जल्चा Irrigate, सिंचाई करना Melodious, मधूरिया, सुरिला Shrine, तार्मीमिकिस्थान पिल्क्री मेच जिज़ार्थ हुन्दा तीरत स्थान आर्किटेक्ट निर्माता याँ वास्तुकार मैनुफेक्चर जिज़ार्थ है निर्माण करना तेहोन असी चैप्टर नू पढ़ देया बल्ले बल्ले ओ बल्ले बल्ले Mr. Matthew had taken his students on a trip to Amritsar ते इज़ार्थ है कि Mr. Matthew अपने विद्यार्थ है नू अमरे सर्दी यात्रा ते लेके गए Children, you must have recognized this famous folk dance of Punjab said Mr. Matthew pointing at the फंगडा डांसर्स in front of the Punjab पवलियन ते पंजाब दे पंडाव दे बाहर कई गबरू पंगडा पारे सन ते Mr. Matthew ने बच्चे नू क्या की बच्चेओ तुसी इस लोगनाज नू पेचाणलया होवेगा ते बच्चे ने की उत्तर दिता Yes sir, we saw this folk dance during the Republic Day celebrations this year बच्चे ने क्या हाँ sir, असी इस dance नू गंतंतर दिवस दे समारो वेच देख चुके या This dance is full of energy, it shows the great jest for life of the Punjabis said Mr. Matthew ते Mr. Matthew ने क्या की ए नाच पंगड़ा जूचनल परया होया है ए पंजाबी लोग का दे जीवन दे प्रदी उच्छानो दर्साउंदा है पंजाबीस आर वेरी सेल्फ रिस्पेक्टिंग एन हाड़ वर्किंग पीपल You will never find them bagging in the streets They are also very brave and never show their bag in a battlefield ते फेर Mr. Matthew ने बच्चे आनू क्या की पंजाबी लोग भोती स्वेबी मानी अधे महंती लोग हुन्दे हन तुसी उन्ना नू कदे वी गलियां वेच पीख मंगदे नहीं दिखोगे वो बहुत बहादर भी हुन्दे हैं अधे जंग दे मैदान वेच कदे अपनी पिठ नहीं दिखाऊंदे According to the history of Punjab The Punjabis have faced all foreign invasions boldly ते इस दार्थ है कि Punjab दे थे हास्दी अनुसार Punjabिया ने सारे विदेशी हमलेयां दा बहुत ही बहादरीनाल सामना किता है During the struggle for India's freedom, Punjab gave the country great heroes They include patriots like Lala Lajpatrai, Pagat Singh, Sukhdev, Udham Singh, Kartar Singh, Sarabha and many others ते अजादी दे संगर्ष दे दौरान जेडे Punjab ने पारतनू great heroes दित्ते हन उनना विट लाला Lajpatrai, Pagat Singh, Sukhdev, Udham Singh, Kartar Singh, Sarabha अते काफी होर देश पगत शामल हन We call Lala Lajpatrai शेरे Punjab and Pagat Singh शहीदे आजम असी Lala Lajpatrai नो शेरे Punjab अते Pagat Singh नो शहीदे आजम केंदे हा All these brave sons of Punjab sacrifice their lives for the country अना सारयां बहातर पुत्रा ने देश देखातर अपडी जान कुर्बान किती Lala Lajpatrai died as a result of the brutal लाथी charge while he was leading a procession against the British in 1928 Pagat Singh, Sukhdev and Rajguru were hanged for raising their voice against the British cruelties Pagat Singh was just 23 years old then ते इस दहर थै कि Lala Lajpatrai दी मौत 1928 विच अंग्रेजान दे विरुद एक जल्च से दी अगवाई करदे हुए उन्ना ते कित्ते गई 2 रहम लाठी चार्च दे कारण हुई Pagat Singh, Sukhdev and Rajguru नो fancy दी सजा दिती गई क्योंकि उन्ना ने अंग्रेजा दे जुल्मा दे विरुद्ध उन्नुस दे खिलाफ अपणी अवाज चुकी शहीद Pagat Singh जी दी उमर उस समें सिरफ तेही सालना दी सी Children, look at the portraits of all the freedom fighters in the pavilion बच्चे हून तुसी पंडालवेच सुतंतरता सेनानिया दे चित्तर देख सकते हू Sir, what is this building that has marks all over its walls? asked Chintu ते फिर Chintu ने सर नों पुच्चया कि सर वो बिल्डिंग केडी है जिस दिवार दे काफी ज्यादा निशान है गेहन Mr. Matthew told Chintu This is the famous जलियांवला बाग और अमरेसर and these are bullet marks ते Mr. Matthew ने चिंटु नों किया कि अमरेसर दा मशूर जलियांवला बाग है ते गोलियांदा निशान है गेहन On 13 April 1919 a crowd of around 20,000 people had gathered for a public meeting here They included men, women and children The British general O'Dayar came there with his armed forces He blocked all the exit points Then he ordered his men to start firing without giving any warning to the people gathered there About 1000 people were killed and more than 1500 were wounded ते 13 April 1919 जलियांवले बाग विखे वीएजार लोग कठे होई सिगे ते उना लुकांवेच मर्द और तां अते बच्चे शामलसन ते British general O'Dayar उत्थे अपड़े सिपाया ना लागया उसने बहा जान दे सारे रस्ते बंद कर देते ते उसने ओत्थे इकठे होई लुकांवेच कोई चेतावने नी दित्ती ते अपड़े लुकांवेच उना अपड़ गोलियांच लाण दा हुकम दित्ता इस हत्या कांड विच लगबग 1000 लोग मारे गए ते 1500 वद जकमी हो गए Mr. Matthew told his students about the partition of India in 1947 Mr. Matthew ने अपने विद्यार्थियानो देश दी वंड बारे दस्या जो की उननी सो संतालेवेच होई सी He said the people of Punjab suffered due to partition of the country on the eve of independence in 1947 Mr. Matthew ने क्या कि पंजाब दे लुकांवे देश दी वंड दे कारण बहुत दुख से There was terrible bloodshed हर पास से खून खराबबा सी Thousands of people had to leave their homes and live in refugee camps हजारा लुक का अनू अपने कारण चड़ने पए अथे refugee camp आविच रहना पया However, the Punjabis worked hard and started life afresh पर पंजाबियाने बुहुत महनत किती अथे अपना जीवन दुवारा तो शुरू किता They played a great role in rebuilding the state उनने पंजाबनों द्वारा स्थापपेत करन लेई महतपुरन पुमी का निभाई They made Punjab the granary of India with their hard work and agricultural skills पंजाबियान ने अपनी महनत अथे खेती बारडी दे हुनर नाल Punjab नो पारत दा अन पंडार बनाधता They brought about a green revolution in the country ओ पारत विच हरी क्रांती लेके आए Soon, India became a developing country and it was mainly due to the hard work of the Punjabis ते छेती ही पारत एक विकाशीर देश बन गया ते मुख तोर ते पंजाबियादी महनत दे कारन होया Sir, wasn't Punjab further divided when the state of Haryana was carved out of it? asked Raju ते राजु ने पुछिया कि Sir कि उस समय पंजाब दी वंड फेर तों दुबारा तो नहीं किती गई जदो हर्याणा राज दा निर्मान किता गया Yes, you are right Raju In 1966, the state of Punjab was reorganized on the basis of Punjabi and Hindi languages Raju, तुसी ठीक कह रहे हो 1986 इस भी विच पंजाब नू री ओर्गनाइज किता गया जिज़ार थे कि पाशा दे अदार थे पंजाबिया थे हिंदी पाशामान दे अदार थे 1968 इस भी विच पंजाब दा पुनर गठन किता गया Some of the hilly areas of Punjab Some of the hilly areas of Punjab like Lahul Spiti, the valleys of Kullu and Manali, Kangada, Dalhousie and Shimla were integrated with Himachal Pradesh Chandigarh was made the joint capital of both Punjab and Haryana It was declared a union territory, said Mr. Matthew पंजाब दे कुछ पहाड़ी खित्तर जे में कि Lahul Spiti, Kullu and Manali दियां काटियां, Kangada, Dalhousie and Shimla इमाचal Pradesh दे नाल मिला देते गए Chandigarh no Punjab दे हरयाना, दोवाँ दी संजी राजजानी बना देता गया ते उस नूजिज़ार थे Chandigarh no union territory केंदर शास्यत परदेश कोशित कर देता गया दरी ओर्गनाइज पंजाब केम इंटो विंग on 1st November 1966 नौ इट हैस पाकिसान उन्दा वेस्ट, जमू एन कश्मीर उन्दा नौर्थ हिमाचल परदेश उन्दा नौर्थ एस्ट एन उन्दा साउथ, इट हैस हर्याना एन राजिस्थान पुनर गठित पंजाब पहली नौमबर, एक नौमबर उन्नी सो च्याटनू हों दिवेच आया उन उस दे पश्चम वल पाकिस्थान, उत्तर वल जमू कश्मीर, उत्तर पूरवल इमाचर परदेश आते दखण वल, हर्याना आते राजिस्थान हन सर, here is a model of a dam, I think it is a famous भाकडा डैम, सेट राजू ते फिर राजू ने क्या, सर, एक डैम दा, एक बन दा नमूना है मेरे ख्याल विच ए पाकडा डैम, पाकडा बन है You are right Raju, said Mr. Matthew, this dam is 740 feet high, its length is 518 meters and it is 9 meters broad Its reservoir, known as Govinsagar, stores up to 9 billion cubic meters of water It is used for irrigating 10 million acres of fields in Himachar Pradesh, Punjab and Haryana The electricity generated in the powerhouses at भाकडा एंड नंगल is supplied to the states of Himachar Pradesh, Punjab, Haryana, Rajasthan and Gujarat Pandit Nehru called भाकडा डैम, the temple of modern India ते Mr. Matthew ने क्या कि ए बन ए डैम 740 foot उच्चा है ते इस दी लंबाई 518 meter है अते चोड़ाई 9 meter है ते इस दा रिजर्वाइज इस दा जल पंडार जिस गोबिन सागर दे ना ना जाड़ें गांदा है इस विच 9 billion cubic meter पाणी इकठा या स्टोर किता जा सकदा है ते इस दा प्योग हिमाचर परदेश, Punjab ते हर्याना दी 10 million एकड़ पुमी दी सिंचाई विच किती जन्दी है पाखडा ते नंगल बिजली केंद्रा विच पैदा होन वाली बिजली इमाचर परदेश, Punjab, हर्याना, राजिसान अते गुजरात नो दित्ती जन्दी है पंडित नहरु ने पाखडा बननो अधुनिक पारदा मंदर क्या है Sir, I can hear the melodious trains of गुर्मानी There must be a गुर्दवारा nearby, said Vicky Well, we are near the golden temple of Amritsar It is the holiest shrine of the six, said Mr. Matthew ते Vicky ने क्या, कि Sir, मैंनो गुर्मानी दे मिठी तुनी सुनाई दे रही है रथे नेडे कोई गुर्दवारा जरूर होवेगा ते Mr. Matthew ने क्या, तुसी ठीक क्या रहे हो असी अमरे सर दे दर्बार साहब दे कोला एं सिखा दा सब तो पवित्तर तारमेक स्थान है Sir, they say this temple is surrounded by water, said Chen Tu Yes, it is built in the middle of a square tank To reach the temple, there is a 60 meter long marble path This path has marble railings on both the sides The temple is double storied It has a golden dome on the top The marble slabs used in the construction of the temple have on them fine artistic engravings The inner walls are decorated with precious stones They have on them priceless paintings and other works of art On the ground floor under the dome-shaped roof lies Shri Guru Granth Saheb It is the holy book of the six, explained Mr. Matthew Do you know it was Shri Guru Arjan Dev, the fifth guru of the six who compiled this holy book, asked Mr. Matthew and told him, Mr. Matthews had asked him And he told him then, Mr. Matthews has asked him Sir, there must be four per enrolled in the county Mr. Matthews never said, Mr. Matthews had said Morrowver दा जंगला है ते गुर्द्वारा दो मंजला है ते गुर्द्वारा से अब दे सिखर दे एक सुनहेरी गुंबद है ते गुर्द्वारा से अब दे निर्मान विच प्रयोग किती गिया संगमर्मर दिया स्लेब में होते कलात्मक नकाशी किती गई है ते अंदर दिया दिवा कीमती पत्थरानाल सजाईयां गई हैं उन्ना उते अन्मोल चित्रकारी अते होर कलात्मिकम किते गई हैं गुबंद का चद्धे हिठा श्रीगुरु ग्रंद सेव विराजमान हैं ए सिक्षांदा पवित्तर ग्रंथ है ते उस्तों बाद मिस्टर मैथ्यू ने पुछ यह तु अनन्दपुर सेव इस अनदर प्रेस ऑफ सिक्ष फिल्ग्रिमेज इस अस्मॉल ताउन ओन दा लेफ्ट बैंक अफ दा सत्लोज रिवर इट वस्वांद बाई श्री गुरु तेग बहादर लैक्स ऑफ सिक्ष गयादर हैं अन्वली तु सेलिब्रेट दा पांदिंग अफ बाई गुरु गोबिन सिंग इन 1699 अनन्दपुर सेव सिखांदा इक होर तीरत स्थान ए सतलुज नदीदे खब्बे पासे छोटा जा नगर है इस दी स्थापना श्री गुरु तेग बहादर जी ने कित्ती सी हर साल अथे लखा सिख खाल सा स्थापना दिवस मनावंडी सर लुक एर दिस इस अ मॉडल ऑफ ब्यूटिफुली प्लैन्ट सिटी इट है इस अनमबर अफ गार्डन्स इजंट इट चंडिकड आस्क्ड राजु सर एदर दिखो ए जड़ा मॉडल है बहुत ही वदिया तरह बहुत ही खूबसूरती नाल प्लैन कित्ते गे शहर दा है रहते बहुत सारे बाग हन की ये चंडिकड नहीं है राजुने पुच्छया मिस्टर मेथ्यू रेप्लाईड येस इस चंडिकड इस इचंडिकड इस बूटिफल सिट्यू इस इट्वट इस अठीट आप दे शिवालेख चैट इल्स इट पराइब यु निक और बूजिय Being very close to the hills, Chandigarh has a calm and pleasant atmosphere. The rose garden of Chandigarh is world famous. This city was formally declared open in October 1953 by Dr. Rajinder Prashad, the former president of India. ते Mr. Matthew ने क्या, हाँ ए चंडिकर शहर ही है, ए सुन्दर शहर. शिवालिक दे फुट जिस जर्थ है कि शिवालिक पहाणियां दी तलहटी वेच स्थित है. ते पहाणा दे नेडे होन करके, चंडिकर दा जड़ा वातावरन है, ओ बहुती शान तते सुहावना है. चंडिकर दा रोजगाडन, पूरे संसार विच प्रसिद्ध है. ते चंडिकर शहर दी विधी पूर्वक शिरुवाद, पारत दे साब का राष्ट्रपती, डॉक्टर जजिंदर परशाद द्वारा, अक्टूबर उननी सो तरविंजा वेच किती गई सी. Sir, there are some shops here that sell sports goods here. I would like to buy a cricket bat and a ball, said Vicky. Sir, अथे कुछ दुकारना हन जिद्धे की खेटर दा समान मिलता है, मैं एक cricket दा बैट अथे एक ball खरीदनी है. या मैं एक बल्ला अथे गेंद खरीदनी है, Vicky ने क्या? But, before you buy, could you tell me which city in Punjab manufactures these goods? asked Mr. Matthew. पर खरीदन तो पहला कि तुसे मैंनों एक दसक देओ की Punjab विच केड़े शहर विच? खेटड़ा दा समान बनाया जान्दा है, Mr. Matthew ने पुछिया. No, sir, replied Vicky. ते Vicky ने क्या कि नहीं, sir, मैं नहीं दसक दा. Well, it is Jalandar, said Mr. Matthew. It is one of the most important centres of the manufacturing of sports goods in the country. ते Mr. Matthew ने क्या? ए जलंदर शहर है, ए शहर देश विच खेड़ा दा समान बनावन वाले पर मुख केंदरा विच्चो एक है. The other shops there have woolen होजरी goods. दे होजरी दा अर्थ होजरी जो की कपड़ा हुंदा है. दे अर फ्रॉम लुद्याना. 95% of होजरी industry is in लुद्याना. Would you like to buy some होजरी goods अल्सू? ते तुजियां दुकानना वेच उन्नी होजरी दा समान पे आ हुया है. ते यह लुद्याने तो है. 95% होजरी दी इंडरेस्ट्री लुद्याना वेच है. कि तुसे कोई होजरी दा समान लेना या खरीदना चाहोगे? No, sir. I can't decide which ones to buy. Such purchases are made by my parents, said Chin2. ते Chin2 ने क्या नहीं, sir. ते मैं तया नहीं कर सगदा कि मैं केडा समान खरीदना है. ते यह कम मेरे माता पिता कर दे हन. कि होजरी दे कपड़े मेरे माता पिता खरीदे हन. Chin2 ने क्या. Well, children, you would perhaps like to taste these amrissary jalebbies, said Mr. Matthew, moving towards the sweet shop. All the children followed him with smiles on their faces. ते Mr. Matthew ने क्या. चंगा बच्चेओ, तुसी शायद अमरे सेर दियाँ एनना जलेबियाँ दा स्वाद लेना पसंद करोगे. ते, सारे बच्चेया दे चेहरें आपते हमें मुसकुराहाटा आगी. अधे हो, Mr. Matthew दे पिछे-पिछे मिठाई दी दुकान दे चले गए. प्यारे विद्यार्थियों, ऐसे गी इस पार्ट दी लाइन बाइन एक्स्प्लेनेशन, अगले वीडियो बिच असी इस दे कोश्चन अंसर हते एक्टिविटीज करांगे.